प्रश्न दो, यदि कॉस थीटा बराबर सात बटा पच्चीस हो तो थीटा के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। तो कॉस थीटा बराबर कितना दिया हुआ है? कॉस थीटा बराबर दिया हुआ है सात बटा पच्चीस। कॉस थीटा बराबर सात बटा पच्चीस दिया हुआ है और कॉस थीटा बराबर क्या होता है? तो देखिए कॉस थीटा बराबर होता है बी बटा एच। तो बी क्या है? आधार। समकोण त्रिभुज में बी क्या है? आधार है। आधार को बी से लिखते हैं और कर्ण को एच से लिखते हैं और लंब को पी से लिखते हैं। तो कॉस थीटा बराबर होता है बी बटा एच, यानी आधार बटा कर्ण। कॉस थीटा बराबर क्या होता है? आधार बटा कर्ण, यानी बी बटा एच लिखेंगे। तो कॉस थीटा के जगह पे क्या लिख देंगे? बी बटा एच, यानी आधार बटा कर्ण। बी बटा एच बराबर सात बटा पच्चीस, इस तरह लिख लेंगे। कॉस थीटा के जगह पे क्या लिख लेंगे? बी बटा एच। अब यहाँ पे सात, तो सात यहाँ पे देखिए अंश में है, तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, या बी बटा सात बराबर एच बटा पच्चीस। ये कैसे हो गया? तो देखिए सात यहाँ पे क्या है? अंश में है, तो तिरछा गुना करेंगे तो सात यहाँ पे आ जाएगा, एच के साथ गुना हो जाएगा, ठीक है। तो सात को यहाँ पे कर लेंगे और एच को इधर भेज देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सात को यहाँ कर लेंगे और एच को यहाँ पे भेज देंगे, तो बी बटा सात बराबर एच बटा पच्चीस इसको लिख सकते हैं। देखिए ये कैसे होगा, तो अगर तिरछा गुना करेंगे तो पच्चीस बी बराबर सात एच, तिरछा गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा? पच्चीस बी बराबर सात एच। अब यहाँ पे सात इधर गुना में है, देखिए सात क्या है? गुना में है, तो सात को हम इधर भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा, यानी बी बटा सात इसको लिख सकते हैं। और पच्चीस क्या है? बी के साथ गुना में है, तो पच्चीस को इधर भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी एच बटा पच्चीस। इस तरह हम लिख सकते हैं इसको। सात जो है बराबर के दायां तरफ गुना में है, तो सात को इधर भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा, यानी बी बटा सात लिख लेंगे। उसी तरह पच्चीस बी के साथ गुना में है बायां तरफ, तो पच्चीस को दायां तरफ भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा, यानी बी बटा सात बराबर एच बटा पच्चीस इसको लिख सकते हैं।
इस तरह से। तो या इसको इस तरह से लिख सकते हैं, बी बटा सात बराबर एच बटा पच्चीस बराबर हम के मान लेते हैं, यानी बी बटा सात बराबर एच बटा पच्चीस किसके बराबर है, के के बराबर है, ठीक है। तो बी बटा सात भी के के बराबर है और एच बटा पच्चीस भी के के बराबर है। तो अतः बी बराबर कितना हो जाएगा, अतः बी बराबर, देखिए बी बटा सात किसके बराबर है, के के बराबर है, बी बटा सात के के बराबर है, तो बी बराबर कितना हो जाएगा, सात के, तिरछा गुना होगा। देखिए बी बटा सात के के बराबर है, तो बी बराबर सात के हो जाएगा, यानी सात और के गुना हो जाएगा, तो बी बराबर लिख लेंगे सात के कॉमा एच बटा पच्चीस के के बराबर है, एच बटा पच्चीस क्या है, के के बराबर है, तो एच बराबर तो पच्चीस भागा में है यहाँ पे, तो इधर जाके गुना में हो जाएगा, यानी पच्चीस के हो जाएगा, तो एच बराबर पच्चीस के, तिरछा गुना करेंगे तो तो बी बराबर हो गया सात के और एच बराबर पच्चीस के, यानी आधार हो गया सात के और कर्ण हो गया पच्चीस के। तो समकोण त्रिभुज में आधार और कर्ण और क्या होता है, लंब। समकोण त्रिभुज में लंब, कर्ण और आधार तीन भुज, तीन भुजा होता है, तो उसको क्या क्या कहते हैं समकोण त्रिभुज में, लंब, आधार और कर्ण। तो यहाँ पे आधार पता है सात के है और कर्ण कितना है पच्चीस के, तो हम पहले लंब निकाल लेंगे। तो लिखेंगे अब, तो लंब निकालना है यानी पी निकालना है, तो पी बराबर क्या होता है, कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग, कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग का अंडर रूट। लंब बराबर क्या होता है, कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग अंडर रूट, कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग, लंब बराबर। तो समकोण त्रिभुज में जब दो भुजा मालूम हो तो तीसरा भुजा हम ज्ञात कर सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, यानी इस तरह लिख देंगे P बराबर under root H square minus B square. तो एच, एच कितना है यानी कर्ण कितना है पच्चीस के, तो पच्चीस के का वर्ग माइनस बी कितना है यानी आधार कितना है सात के, सात के का वर्ग का अंडर रूट, इस तरह लिख लेंगे। अब पच्चीस का वर्ग क्या होता है छः सौ पच्चीस, पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस और के का वर्ग यानी के स्क्वायर माइनस सात का वर्ग उनचास, सात सते उनचास और के का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो पच्चीस का वर्ग क्या होता है, पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस और के का वर्ग यानी के स्क्वायर छः सौ पच्चीस के स्क्वायर माइनस सात का वर्ग सात सते उनचास और के का वर्ग, इस तरह लिख देंगे, यानी छः सौ पच्चीस के स्क्वायर माइनस उनचास के स्क्वायर हो जाएगा। तो छः सौ पच्चीस में से उनचास घटा देंगे तो कितना आएगा, पंद्रह में से नौ गया छः, देखिए पंद्रह में से नौ गया छः, ये हो गया एक, तो ग्यारह में से चार गया सात, ये हो गया पाँच, यानी पाँच सौ छिहत्तर के स्क्वायर, पाँच सौ छिहत्तर के स्क्वायर, इस तरह लिख लेंगे। अब पाँच सौ छिहत्तर किसका वर्ग है, चौबीस का, तो चौबीस का वर्ग है पाँच सौ छिहत्तर, यानी चौबीस गुना चौबीस होता है पाँच सौ छिहत्तर, तो पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल क्या हो जाएगा, चौबीस, और के स्क्वायर, यहाँ के का वर्ग है तो यहाँ पे के लिख देंगे, यानी कितना आ गया, पी बराबर आ गया चौबीस के। तो हम पी निकाल रहे थे यानी लंब निकाल रहे थे, तो लंब कितना आ गया, चौबीस के। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए बी सात के है यानी आधार सात के है, कर्ण पच्चीस के है, और पी, पी हम निकाल रहे थे, पी निकाल रहे थे, पी कितना आया, तो पी आ गया है चौबीस के। ठीक है, तो तीनों ज्ञात हो चुका है, आधार, लंब और कर्ण तीनों ज्ञात हो चुका है। अब अब हम सभी त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल देंगे। तो देखिए साइन थीटा बराबर, तो साइन थीटा सबसे पहले निकाल लेते हैं। तो साइन थीटा बराबर होता है पी बटा एच। क्या होता है साइन थीटा बराबर, देखिए साइन थीटा बराबर होता है पी बटा एच, टेन थीटा बराबर पी बटा बी, कॉसेक थीटा बराबर साइन थीटा का उल्टा होता है यानी एच बटा पी, और सेक थीटा कॉस थीटा का उल्टा होता है यानी एच बटा बी, और कॉट थीटा टेन थीटा का उल्टा होता है यानी बी बटा पी। ठीक है, तो इस तरह हम इसको यहाँ पे लिखेंगे। साइन थीटा बराबर क्या होता है, पी बटा एच, पी बटा एच। तो पी कितना है, पी हम अभी लाए हैं चौबीस के, चौबीस के, और एच कितना है पच्चीस के। तो देखिए के से के से के खत्म हो जाएगा, यानी क्या आ गया चौबीस बटा पच्चीस। तो साइन थीटा कितना आ गया चौबीस बटा पच्चीस, कॉमा दे देंगे यहाँ पे। अब साइन थीटा हो गया, अब टेन थीटा निकाल लेते हैं क्योंकि कॉस थीटा तो दिया हुआ था, तो अब टेन थीटा निकाल लेते हैं। तो टेन थीटा बराबर होता है पी बटा बी, यानी लंब बटा आधार, पी बटा बी। और साइन थीटा क्या होता है, लंब बटा कर्ण, पी बटा एच, ठीक है। टेन थीटा बराबर पी बटा बी, तो पी कितना है, पी हम लाए थे चौबीस के, चौबीस के, और आधार सात के है, देखिए आधार ऊपर में देखिए सात के है, तो कितना आ गया, के से के खत्म हो जाएगा, यानी चौबीस बटा सात, चौबीस बटा सात। तो साइन थीटा हो गया, टेन थीटा हो गया, अब कॉसेक थीटा, तो कॉसेक थीटा बराबर होता है साइन थीटा का उल्टा, यानी साइन थीटा होता है पी बटा एच, तो कॉसेक थीटा हो जाएगा एच बटा पी, एच बटा पी। तो एच कितना है, यानी इसका उल्टा, तो पच्चीस के बटा चौबीस के, पच्चीस के बटा चौबीस के, बस साइन थीटा का उल्टा लिख देंगे, साइन थीटा का उल्टा होता है कॉसेक थीटा, तो हो जाएगा यहाँ पे चौबीस बटा पच्चीस है साइन थीटा, तो कॉसेक थीटा हो जाएगा पच्चीस बटा चौबीस, पच्चीस बटा चौबीस। फिर सेक थीटा आप निकालेंगे, सेक थीटा, तो सेक थीटा होता है कॉस थीटा का उल्टा, तो कॉस थीटा है बी बटा एच, तो सेक थीटा हो जाएगा एच बटा बी। कॉस थीटा क्या है, आधार बटा कर्ण, तो सेक थीटा हो जाएगा कर्ण बटा आधार, तो एच, यानी देखिए कॉस थीटा दिया हुआ था सात बटा पच्चीस, तो सेक थीटा हो जाएगा पच्चीस बटा सात, तो एच कितना है, एच पच्चीस के है, देखिए एच के जगह पे पच्चीस के लिख देंगे, और बी यानी आधार कितना है, बी कितना है, सात के है, तो सात के यानी पच्चीस बटा सात, तो सेक थीटा कितना हो गया पच्चीस बटा सात, यानी कॉस थीटा का उल्टा। अब कॉट थीटा, तो कॉट थीटा हो जाएगा टेन थीटा का उल्टा, तो टेन थीटा है पी बटा बी यानी लंब बटा आधार, तो कॉट थीटा हो जाएगा आधार बटा लंब यानी बी बटा पी। तो बी कितना है, सात के है, देखिए बी कितना है सात के, और पी, पी कितना है चौबीस के, यानी के से के खत्म हो जाएगा सात बटा चौबीस, तो कॉट थीटा कितना आ गया सात बटा चौबीस। तो इस तरह से सभी त्रिकोणमितीय अनुपात हम ज्ञात कर लेंगे। तो साइन थीटा आ गया चौबीस बटा पच्चीस, टेन थीटा आ गया चौबीस बटा सात, कॉसेक थीटा आ गया पच्चीस बटा चौबीस, सेक थीटा आ गया पच्चीस बटा सात, कॉट थीटा आ गया सात बटा चौबीस।